Welcome on Ambition Nursing Classes. तो आज हम बात करेंगे hiv AIDS के बारे में। तो अब तक आपने सुना था hiv AIDS का कोई भी इलाज पॉसिबल नहीं है, सिर्फ इसकी रोकथाम की जा सकती थी कुछ मेडिसिन दे करके, इसे पूरी तरीके से इरेडिकेट नहीं किया जाता है। लेकिन एक यूनिवर्सिटी है जिसने कर दिखाया है, जिसका नाम है एम्स्टर्डम यूनिवर्सिटी। वहाँ पर एक रिसर्च की गई है और इसे पूरी तरीके से ख़त्म किया जा सकता है hiv को। तो इसे जानने से पहले हम एक बार hiv को जान लेते हैं। hiv यानी ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस, ये एक वायरस होता है जो हमारी बॉडी पर अटैक करता है, हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम पर अटैक करता है। इम्यून सिस्टम दो सेल से मिलकर के बना होता है, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। ये टी लिम्फोसाइट की सेल पर अटैक करता है। जो टी लिम्फोसाइट होती है उसके अंदर भी तीन तरह की सेल्स पाई जाती है। एक तो सी डी फोर सेल होती है, सी डी एट सेल होती है और सप्रेसर सेल होती है। यानी तीन तरह की सेल उसमें देखने को मिलती है। और इनका काम क्या-क्या होता है, जो सी डी फोर सेल होती है, जो भी पैथोजन या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है उसे पहचानने का काम करती है सी डी फोर सेल, और उसे किल करने का काम करती है सी डी एट सेल। यानी कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो उसे पहचानेगी कौन, सी डी फोर सेल, और वो उसे आदेश देगी, एक्टिवेट करेगी सी डी एट सेल को ताकि वो किल कर सके। और फिर उसे सप्रेस करने का काम कौन करेगी, सप्रेसर सेल। तो इस तरह से हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो काम करता है। जो hiv होता है वो सी डी फोर सेल पर अटैक करता है और उसके काउंट को कम कर देता है। नॉर्मली 800 से 1200 क्यूब क्यूब देखा जाता है, ये हमारी बॉडी के अंदर होती है, जो सेल्स होती है सी डी फोर सेल, इस पर अटैक करता है और इसके काउंट को कम कर देता है। जब भी कोई हम ऑर्गेनिज्म या फिर पैथोजन हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो उसे पहचानने में नाकाम हो जाती है, क्योंकि वो संख्या में बहुत कम होती है, इसलिए वो नाकाम हो जाती है और कोई भी इन्फेक्शन आसानी से लग जाता है। तो इन्फेक्शन लगने के बाद वो धीरे-धीरे उसकी इम्यूनिटी तो वीक हो ही चुकी है, अब वो क्या होगा, वो धीरे-धीरे डिग्रेड यानी आ, कुछ टाइम बाद धीरे-धीरे वो और कम होती जाएगी और कम होती जाएगी और एंड लास्ट में जा कर के दस बारह या पंद्रह साल तक उसकी पर्सन की किसी भी अपॉर्चुनिटिक इन्फेक्शन यानी कोई भी इन्फेक्शन लग करके उसकी डेथ हो जाएगी। यानी इसमें क्या होता है, जो hiv होता है, hiv से डायरेक्ट डेथ नहीं होती किसी भी पर्सन की। अगर डेथ होती है तो किसी दूसरे कॉजेज की वजह से होती है, जैसे निमोनिया हो गया और या फिर लंग्स की कोई भी डिजीज़ जैसे टीबी वगैरह हो जाता है, तो उसकी वजह से क्या देखने को मिल सकती है, पर्सन की डेथ हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि जो सी डी फोर है उसके काउंट कम हो चुके हैं और वो पैथोजन को नहीं पहचान पा रही है कि कोई भी बॉडी के अंदर कोई भी पैथोजन आया और वो बीमारी को कोज करके चला गया। तो इस तरह से क्या करती है, कोई भी बीमारी जो होती है वो किसी भी पर्सन की डेथ कर सकती है, क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम जो है वीक हो चुका है। तो अब हम बात करेंगे कि ये किस तरह से जो नई रिसर्च हुई है वो किस तरह से काम करती है। एक CRISPR-Cas9 जीन होता, टेक्नोलॉजी होती है, जिसमें क्या होता है, जो एंजाइम होते हैं वो सेल्स के अंदर मतलब डाल दिए जाते हैं और वो डीएनए को फ्रेगमेंट्स में काट देता है। वहाँ से क्या करता है, जो भी hiv का जो जीन या वायरस होता है वहाँ से उसे निकाल देता है, यानी डिलीट कर देता है, और फिर उसकी जगह पर कोई भी जेनेटिक मटेरियल या फिर डीएनए ऐड कर देता है वहाँ पर। तो इस तरह से इस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है और इसी तरह से क्या क्या किया जा सकता है, इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है। यानी CRISPR-Cas9 Technology का यूज़ करके उसमें एंजाइम डालते हैं सेल के अंदर और वो धीरे डीएनए को कट करता है, यानी फ्रेगमेंट्स में तोड़ देता है और जो भी वायरस है उसे बाहर निकाल दिया जाता है। ये रिसर्च है, ये तीन बंदों पर की गई है अभी और कोई भी निगेटिव फीडबैक देखने को नहीं मिला है। तो ये अगर सही कारगर होती है तो इससे hiv का इलाज किया जा सकता है, प्रॉपर तरीके से इरेडिकेट किया जा सकता है, यानी जो hiv का पेशेंट है वो प्रॉपर तरीके से ठीक हो सकता है, यानी उसे ठीक किया जा सकता है। तो यही एक रिसर्च हुई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गई होगी और अगर आपको ये समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.